ये हमने आलू ले लिया है, आलू को हम कद्दूकस कर लेंगे। आलू हमारा लगभग दो किलो है। और इसमें अब हम डालेंगे एक हाफ टी स्पून जीरा, साबुत जीरा जीरा डालना है हमें। और ये थोड़ी सी हमने कस्तूरी मेथी डाल दी। उसके बाद हम इसमें कॉर्नफ्लेक्स या अरारोट आप डाल सकते हैं। अरारोट या कॉर्नफ्लेक्स आप कुछ भी डालें। तो हमने इसमें अरारोट डाले हैं। अरारोट हमारा ढाई सौ ग्राम है। अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसे हम थोड़ी देर रख देंगे, तब तक हम चटनी की तैयारी कर लेते हैं, मीठी चटनी की। तो ये हमने सौंफ और करायल और थोड़ी सी हल्दी ली थी, इसको हम डाल दिए और अब इसे हम अच्छी तरह से पका लेंगे। उसके बाद जो है इसमें हम पानी डालेंगे। तो हम इसमें पानी डाल दिए। उसके बाद इसमें हम जो हमारे इमली के पल्प रखे हैं उसको हम डालेंगे। हमने इमली पहले से ही मिक्स कर ली थी, तो हमने इमली का बीजा जो है निकाल दिया था और ये सिर्फ उसका रस रस हम रखे हैं, तो उसको हमने डाल दिया। और इसको हम लोग जो है थोड़ा सा पानी बढ़ा दिए इसमें। अब इसमें हम गुड़ डालेंगे। तो हम इसमें गुड़ इसमें डाल देंगे। गुड़ हमारा लगभग ढाई सौ ग्राम है। ढाई सौ ग्राम गुड़ की हम चटनी बना रहे हैं। इसमें हम गुड़ डाल दिए हैं। गुड़ डालने के बाद इसे हम थोड़ी देर तक उबालेंगे। गुड़ जब हमारा गल जाएगा तब फिर इसमें हम अरारोट डालेंगे और थोड़ी सी इसमें हम सौंठ पाउडर डालते रहें। तो सौंठ पाउडर हमने डाल दिया लगभग एक टीस्पून। अब इसे हम अच्छी तरह से उबाल लेंगे। उबाल आने तक इंतज़ार करेंगे। उसके बाद इसमें हम अरारोट जो है घोल लिए हैं, तो घोल बना लिए हैं। अब हमें जितना गाढ़ा करना है चटनी को उतना ही डालना है। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आपको मोटा पतला चटनी करनी हो। तो ये हमारी मीठी चटनी जो है बनकर तैयार हो चुकी है। इसके बाद हम इसको जो है गैस बंद कर देंगे और चटनी को ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो ये चटनी हमारी बनकर रेडी हो गई है। तब तक हम जो है छोला बनाने के लिए तड़के का कुछ आइटम जो है पीस लेते हैं। तो हमने लहसुन ले लिया है और दो चार कलियाँ मिर्ची के ले लिए हैं और अदरक ले लिए हैं लगभग एक डेढ़ इंच, और प्याज ले लिया तो हमने सभी को पीस लिया है। और पीसने के बाद अब हम इसमें तड़का लगाएंगे। तो जीरा हमने एक टीस्पून लगभग जीरा डाल दिया है। जो तड़का हमने पीसा था प्याज लहसुन उसको हम डाल देंगे। अब इसे अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है।
अब इसे हमें थोड़ा पका लेना है ब्राउन होने तक। तो ये हमारा जो है ब्राउन हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे मसाला। मसाला में हमने हल्दी लिया है और धनिया लिया है, कस्तूरी मेथी ली है और छोला मसाला। ये सभी चीज़ों को जो हम डाल देंगे। ये लगभग दो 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 स्पून है और आधा स्पून जो है लाल मिर्च हमने डाल दी है इसमें। अब इसको हम अच्छी तरह सभी को मिक्स करेंगे, थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे ताकि हमारा मसाला जो है जले नहीं। तो अब इसे हम अच्छी तरह से पका लेंगे। तो ये मसाला जो है हमारा अच्छी तरह से हमें इसे भूनना है और उसमें हम थोड़ी सी हींग ऐड कर देंगे। तो हमने थोड़ी सी हींग डाल दी है। हींग बहुत ही स्वादिष्ट और खुशबू लाती है, इसलिए हींग हम इसमें डालेंगे और हाजमा भी सही रखता है। स्वादानुसार आप इसमें नमक डाल दें। हमने नमक भी इसमें ऐड कर दिया। अब इसे अच्छी तरह से हम मिक्स करके अब हमारा मसाला जो है पक चुका है। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी और ऐड कर देंगे। तो ये देखिए थोड़ा सा हमने फिर भी मिक्स कर लिए। और मिक्स करने के बाद इसमें हम मटर उबाल लिए हैं, सफ़ेद मटर। वो मटर को हम इसमें डालेंगे। मटर हमारी लगभग आधा किलो की है, आधा किलो मटर है सफ़ेद मटर। तो हमने उबाल लिया है। अब इसको हम जो है इस मसाले में डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी छोला बनता है। आप भी ऐसे अपने घरों में बनाएं, बहुत ही अच्छा छोला बनता है ये मटर का। अगर आप इसमें चाहें तो थोड़ा सा आलू भी डाल सकते हैं, जैसे होटलों में और दुकानों में रहती हैं, लेकिन हमने घरों में बनाना है तो ना डालें। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर दिए। अब देखिए हमारा छोला जो है बनकर तैयार हो चुका है दोस्तों। अब इसमें हम बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल देंगे। तो हमने हरी धनिया इसमें डाल दी है। तो हमारा छोला जो है बनकर अब रेडी हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, अब हम जो है टिकिया बनाने की तैयारी करेंगे। तो आलू को तो हम पहले से ही मिक्स कर लिए थे, डो हमारा तैयार हो गया था। अब हम गोल गोल बनाकर टिक्की बनाएंगे और थोड़ी सी चपटी कर देंगे। तो ये तेल पे जो है हम बना लेंगे इसे, एक एक करके हम इसे बनाएंगे। तो इसी तरह आप लोगों को भी बनाना है। बहुत ही अच्छा, बहुत ही टेस्टी बनता है, दुकान जैसा ही आपको मिलेगा।
तो ये यूपी की बहुत फेमस चाट है। तो इसी तरह हमें सभी को पका लेना है टिक्की को। आप अपने हिसाब से छोटी बड़ी कर सकते हैं, साइज़ आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। इसी तरह हमें दोनों तरफ पलट कर पका लेना है। तेल हमें उतना ही भरना है, आप कढ़ाई में भी पका सकते हैं, लेकिन तेल उतना ही डालना है जितना कि टिक्की तैरने ना लगे, तवे में या कढ़ाई में आपके चिपकी रहे, तो उसका टेस्ट जो है कुछ ज़्यादा ही आता है। इसी तरह हमें अलट पलट के पका लेना है। तो ये हमारी जो है टिक्की पक चुकी है। अब इसको जो है हम निकाल लेंगे। उसके बाद फिर इसे हम दोबारा इस टिक्की को जो है दबा कर थोड़ा फट जाए, अच्छे से कुरकुरी हो जाए टिक्की, इसलिए जो है उसको हम दोबारा फिर जो है तवे में इसी तेल पर फ्राई कर लेंगे। तो दोस्तों इसी तरह हमें सभी टिक्की को जो है बनाना है। तो इस वीडियो में अगर कोई सी भी टिप्स आपको ना समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें दोस्तों। तो ये हमारी टिक्की अभी पक चुकी है, अब इसे हम निकाल लेंगे। ये हमने सारी टिक्कियों को निकाल कर एक थाली में रख ली है। अब हम जो है बनाएंगे matar chat. अब हमारा चाट रेडी हो गया है। तो देखें, पहले आपको कटोरी में टिक्की डालनी है, थोड़ा सा फिर भी तोड़ देना है इसको, थोड़ा सा तोड़ दें। उसके बाद जो इसमें नमक डाल दें ताकि फीकापन ना लगे, क्योंकि टिक्की में तो नमक पड़ा नहीं है, इसलिए जो है ऊपर से ही डाला जाता है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे छोला, जो हमने छोला बनाया है छोला डालेंगे। आप इसे दुकानों में भी खाएंगे तो सेम ऐसा ही टेस्ट मिलेगा दुकानों के जैसा ही। उसके बाद ये जो है हम मीठी चटनी बनाएंगे। मीठी चटनी में हमने लाल रंग इसलिए नहीं ऐड किया था क्योंकि हमें घरों में खाना है। अगर आपको लाल रंग ऐड करना है तो आप डाल सकते हैं, लेकिन हमने नहीं डाला है, इसलिए जो है मीठी चटनी रेड नहीं है। और ये हमने कली की खट्टी चटनी बनाई थी, आम की कली की खट्टी चटनी, तो ये हमने डाल दिया है। आप इसमें दही भी डाल सकते हैं, हमने दही नहीं डाली है, हमें नहीं पसंद है, इसलिए अगर आप लोग को दही भी पसंद है इसमें दही भी ऐड कर सकते हैं। और ये जीरा और धनिया का पाउडर हमने बनाया है भून कर, उसको डाल दिए। अब इसमें जो है हम बारीक कटा हुआ प्याज और धनिया डालेंगे। उसके बाद हम गर्मा गर्म परोसेंगे और अच्छे से खाएंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। नमस्कार।